Hello and welcome back to my another video. उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। बहुत टाइम के बाद वीडियो बना रहा हूँ। जैसे आप लोगों को पता है मैं वेकेशन पे था, जिस वजह से मैं बिज़ी था मैं, और मैं कोई वीडियो वगैरह बना नहीं रहा था। बस जब मैं इंडिया में था तो मैंने एक ही वीडियो बनाई थी, क्योंकि उस उस टॉपिक पे बार बार मुझे बहुत सारे मैसेज आ रहे थे। तो बहुत लोगों ने मुझे Instagram पे मैसेज किया जिनका मैंने टाइम पे रिप्लाई नहीं दे पाया। जैसे आप लोगों को पता है कि बंदा फैमिली में अगर गया होता है, अगर स्पेशली अगर वो मैरिड है तो वो बहुत बिज़ी होता है। अगर अनमेरिड है तो चलो यार दोस्तों में रहेगा वो, जब मर्ज़ी फ़ोन दे, फ़ोन पे चैट वगैरह जैसे मर्ज़ी कर सकता है। लेकिन फैमिली वाले के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है, बच्चे होते हैं, कभी इधर लेके जाओ कभी उधर लेके जाओ जाओ, तो ऐसा होता रहता है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and follow me on Instagram kamal kunwar 2009। ये वीडियो बना रहा हूँ उन लोगों के लिए जिन लोगों का माल्टा का वीज़ा लग चुका है और वो ट्रैवल करना चाहते हैं माल्टा में, तो कैसे उनको सही रहेगा वो सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बात कर रहा हूँ, जो मैंने खुद देखा है, किसी से सुन के नहीं कर रहा हूँ, अपने जो मैंने देखा है उस चीज़ से मैं कर रहा हूँ। चलो मैं सबसे पहले जब मैं लुधियाना से जब मैं दिल्ली के लिए गया तो मेरे पास दो ऑप्शन थे, या तो मैं जाता बस से या जाता मैं ट्रेन से। तो मैंने ट्रेन चूज़ किया मैंने। तो बस से क्या था कि बंदा ना थक जाता है बस में, क्योंकि सात से आठ घंटे का सफ़र है दिल्ली का। तो फिर मैंने क्या सोचा कि क्यों ना मैं, और जब मैं दिल्ली से जब लुधियाना गया था तो मैं इंडो कैनेडियन बस में गया था, जो कि मेरे घर से ऑलमोस्ट डेढ़ किलोमीटर दूर पे उसका स्टॉपेज है। लेकिन जो वो बस थी मेरे हिसाब से वो जब स्टार्टिंग में जब इंडो कैनेडियन बस बनी होगी तब की वो बस थी, उस पर चार्जिंग की फैसिलिटी तक नहीं थी। अब आप खुद सोच लो कि कैसी होगी। दूसरा वाईफाई नहीं था। जब हमें जब मुझे टिकट मिली थी उसने कहा था कि वाईफाई है, लेकिन वाईफाई भी नहीं था, बहुत पुरानी वाली थी। तो फिर मेरे माइंड में वही चीज़ चल रही थी और तो फिर उसके बाद फिर मैंने उस पर किया ही नहीं। और जहाँ पे वो रोकते हैं वो इतना एक्सपेंसिव जगह होता है, इतना एक्सपेंसिव जगह होता है खाने के लिए कि पूछो मत। तो फिर मैंने चूज़ किया कि ट्रेन से जाया जाए। तो चलो ट्रेन थी, आ, माता श्री वैष्णो माता से चल के आ रही थी ट्रेन, वो जाना था उसने जामनगर। जामनगर अभी बहुत फेमस हो गया है, आप लोगों को जैसे पता होगा। और ट्रेन लुधियाना तक तो पूरे टाइम पे आई, बराबर से आई, कोई इशू नहीं हुआ। साढ़े चार का टाइम था, चार बज के पंद्रह मिनट पे लुधियाना पहुंच चुकी थी। और उसका दिल्ली का जो समय था सवा नौ बजे का था, न्यू दिल्ली का। लेकिन अम्बाला हो गया, पानीपत हो गया, सोनीपत, इस रूट से ट्रेन ने जाना था, लेकिन ये ट्रेन रूट सारा चेंज कर दिया था। आपको पता ही है फार्मर प्रोटेस्ट की वजह से ये सारा रूट बंद कर दिया था। और फिर हमें वो धूरी के वजह से अहमदगढ़ मंडी धूरी होके हम गए हैं जी, और रोहतक होके हम गए हैं। तो लंबा बहुत हो गया था सफ़र। ये एक बजे पहुंचा हूँ मैं दिल्ली, और उसके बाद मैंने कैब की, सीधा एयरपोर्ट पहुंचा।
जो एयर बहुत रश था भाई एयरपोर्ट में, बहुत ज़्यादा रश था। तो जब इंडो कैनेडियन की शायद जब मेरी जैसी जो फ़्लाइट थी वो थी इंडिगो, इंडिगो से दिल्ली टू इस्तानबुल, इस्तानबुल से माल्टा, मेरा ये रूट था। तो जैसे मैं लाइन पे लग गया, जैसे आप लोगों को पता ही है जब स्क्रीन पे जब आ रहा होता है तो जो मेरा जो रो था वो एन था, मैं एन में चला गया, लाइन लगा ली। एक बंदा आया, उसने पूछा कि कहाँ जाना है, मैंने बताया। उसके बाद चलो लाइन पे लगे हुए थे। तो जहाँ पे हमें बोर्डिंग पास दिया जाता है उससे पहले ही एक और काउंटर था, उस काउंटर पे तीन से चार बंदे थे, इंडिगो का ही स्टाफ था, ठीक है। वो आ रहे थे, एक एक, एक बंदा आ रहा था, वो पूछता था अपना बोर्डिंग पास टिकट दिखाओ, ओ, टिकट दिखाओ, पासपोर्ट दिखाओ। वो लेके जाता था काउंटर पे, जो उनका जो उन्होंने जो उन्होंने काउंटर बनाया था वहाँ पे दो या तीन बंदे बैठे हुए थे। तो अगर उसने आके वापस कर दिया तो डन है, अगर वापस नहीं किया तो तीन चार लड़कों को उसने मना कर दिया था। रीज़न क्या था, क्योंकि जो उनकी जो फ़्लाइट थी जैसे दिल्ली से जा रही थी, दिल्ली से जा रही थी दुबई, दुआ से दुबई से फिर जा रही थी किसी शेंजन में, फिर शेंजन से फिर माल्टा आ रही थी, मतलब घुमा के, मतलब तीन जगह स्टॉपेज, किसी का चार जगह स्टॉपेज भी था। तो ये गलती मत करो दोस्तों, सीधी फ़्लाइट अगर आपको मिलती है, वैसे माल्टा के लिए सीधी फ़्लाइट तो है नहीं, एक स्टॉपेज अगर रास्ते में है तो कोई बात नहीं है, लेकिन दो से तीन स्टॉपेज हैं, चार स्टॉपेज हैं, इससे होता क्या है कि आपका जो सफ़र है बहुत लंबा हो जाएगा, सत्ताईस घंटे तीस घंटे का सफ़र हो जाएगा पहुंचते पहुंचते। लेकिन जो टिकट है वो सस्ती पड़ जाती है, बस यही फ़र्क होता है। लोग पाँच हज़ार दस हज़ार बचाने के चक्कर में लंबा सफ़र कर लेते हैं, ज़्यादा स्टॉपेज होती हैं तो फिर बाद में इशू होता है, वो बाद में इशू बना देते हैं, आपके पास कुछ होता ही नहीं। अब, अब क्या करें, आप बोलते हो यार अब, अब तो हो चुका है, नहीं नहीं आप टिकट को सही करो, ठीक है। तो ये सारा इशू हो जाता है, तो आप इस चीज़ से अवॉइड करो। और दूसरा हुआ क्या, इस्तानबुल एयरपोर्ट में जब पहुंचा हूं तो मेरे साथ एक बंदा माल्टा के लिए जा रहा था। उस बंदे ने जी कैश कैरी किया हुआ है, इंडियन करेंसी फिफ्टी फाइव थाउजेंड। मैंने उससे बोला कि आप फिफ्टी फाइव थाउजेंड क्यों लेके आ रहे हो, किसी को आपने देना है क्या? ऐसा भी होता है ना कि जब बंदा यहाँ आ रहा होता है, ठीक है, उसका बंदा हो नॉन बंदा हो, उसको फिफ्टी फाइव थाउजेंड देगा, वो बंदे ने इंडिया आना होगा तो वो लेन देन कर लेंगे, यूरो देंगे दे देगा ऐसा। तो कहता है कि नहीं नहीं मेरा तो कोई भी नहीं है, मैं तो वहीं जाके एक्सचेंज कराऊंगा। तो मैंने बोल दिया भाई यहाँ पे माल्टा में इंडियन करेंसी एक्सचेंज नहीं होती है दोस्तों, बता देता हूँ, जो भी इंडिया से किसी भी कंट्री से अगर आप आ रहे हो, जैसे वैसे चार से पाँच कंट्री के हम आते हैं ना साउथ एशियन के लोग, आप अगर नेपाली करेंसी है, पाकिस्तानी है, बांग्लादेशी है, इंडियन है, भाई यहाँ पे एक्सचेंज नहीं होता है वेस्टर्न यूनियन में, ठीक है। बेटर है कि आप अपने ही कंट्री में एक्सचेंज करवा के आओ। अब लोग सोचते हैं कि जैसे गल्फ़ में चले जाते हैं, सऊदी चले जाते हैं, दुबई अजमान हो गया, बहरीन हो गया, वहाँ पे होता क्या है कि सॉरी अजमान बोल दिया, यूएई हो गया, यूएई में आता है अजमान, और कुवैत हो गया, इन कंट्रियों में क्या होता है कि आपकी जो करेंसी है वहाँ जाके आप एक्सचेंज कर लोगे वेस्टर्न यूनियन में, लेकिन इंडियन करेंसी को आप यूरोप में माल्टा में आके एक्सचेंज नहीं कर पाओगे दोस्तों। आपको अपने ही कंट्री में, आप अपने ही सिटी में, जिस जिस सिटी से आप बिलोंग करते हो वहीं पे ही आप अपना जो करेंसी है वहाँ से बाय कर लो यूरो। क्योंकि अगर आप सोचोगे यार यहाँ आएंगे तो हमें शायद रेट अच्छा मिल जाएगा, उसकी सोच यही थी बंदे की, उसको रेट बहुत महंगा मिल रहा था, 93 समथिंग मिल रहा था पर एक यूरो, इसलिए उस बंदे ने ख़रीदा नहीं। उसने बोला कि क्यों ना मैं इन्हें माल्टा में जाके सेल कर दूंगा। तो ये गलती दोस्तों मत करना, ठीक है। अपनी करेंसी को वहीं से ही कन्वर्ट करवा के लेके आओगे तो सही रहेगा। और जब मैं, आपको पता ही दिल्ली से मैं जब भी बैठा हूँ इस्तानबुल के लिए, कभी टाइम पे नहीं निकलती इंडिगो, आधा घंटा एक घंटा, चलो इस्तानबुल आके भी वेटिंग ही थी, पाँच घंटे के साढ़े साढ़े पाँच घंटे का स्टॉपेज था, चलो कोई बात नहीं। लेकिन माल्टा में और इस्तानबुल से भी जब पहुँचते, जब हम वहाँ से निकले हैं इस्तान इस्तानबुल से माल्टा के लिए, वहाँ पर भी पंद्रह से बीस मिनट डिले हो गया। लेकिन मैंने पहली बार इतना डरावना जो फ़्लाइट का जो सफ़र है वो मैंने फील किया। हुआ क्या कि जैसे हम डिपार्चर कर चुके थे इस्तानबुल से, अभी बस पंद्रह से बीस मिनट ही हुआ था, भाई साहब इतनी हवा तेज़ चल रही थी, इतनी हवा तेज़ चल रही थी, अब लग रहा था कि अब नीचे जाएंगे, अब अब नीचे जाएंगे, ऐसा फील हो रहा था। मैं दिल धक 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 कर रहा था, हवा बहुत तेज़ थी, बहुत विंडी था। और माल्टा में जब हम पहुंचने वाले थे तब भी यहाँ पे भी सेम इशू हो गया था। कई लोगों ने हाथ जोड़े हुए थे, मैं तो कई लोगों ने हेडफोन लगा के रखे हुए थे, आपको पता ही है जैसे मूवी वगैरह आप देख सकते हो अगर आप टर्किश एयरलाइन में हो तो। मैं तो सब कुछ बंद बंद करके बैठा हुआ था, बस डर रहा था, क्योंकि जब एक्चुअली मेरे को हाइट से मेरे को फोबिया है, तो अगर मैं हाइट में हूँ, अगर नीचे सडनली अगर जा रहा है तो मुझे बहुत डर लगता है। सेम वही बस हो रहा था, बस मैं यही, क्योंकि पहली बार मैंने ये फील, ये जो है ये सफ़र जो मैंने ये क्या कहते हैं, ये पहली बार इतना ऐसा डरावना देखा मैंने। क्योंकि जब भी मैं इतनी बार तो मैं ट्रैवल कर चुका हूँ, दुबई में सेवन ईयर रहा हूँ, साल साल में आता था, कभी डेढ़ साल में आता था, कभी भी ऐसा फील नहीं किया मैंने, लेकिन ये पहली बार फील किया। तो ये मेरा एक्सपीरियंस जो बता रहा हूँ मैं आपको, तो मैंने बता दिया है। अगर आपने ट्रैवल करना है माल्टा तो मेक श्योर करो कि एक स्टॉपेज हो, ठीक है। और अगर आपने यहाँ आना है, करेंसी इंडिया में, नेपाल में, बांग्लादेश, पाकिस्तान, कहीं से भी आप बिलोंग करते हो, वहीं से कन्वर्ट करवा के लेके आओ। Thank you so much for watching my video.